जय हिंद दोस्तों, मैं डेविड शर्मा आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं आपके परिवार CAREER CRAFT में। जैसा कि आपको पता है, इस क्लास के माध्यम से हम मेरे बच्चे उत्तर प्रदेश कांस्टेबल भर्ती को टारगेट कर रहे हैं। क्लियर है? आज का जो मेरा टॉपिक होगा मेरे बच्चे Simple Interest का एक बेहतरीन कंसेप्ट मैं आपके लिए लेके आया हूं। राज तिलक की करो तैयारी, आ रहे हैं वर्दीधारी। मेरे बच्चे इस कांस्टेबल के लिए मेरा ये एक स्लोगन रहेगा कि राज तिलक की करो तैयारी, आ रहे हैं वर्दीधारी। तो मेरे बच्चे ये मैं प्रण ले चुका हूं कि कांस्टेबल भर्ती के अंदर अपना दबदबा कायम रखना है और आपका भी दबदबा कायम रखना है। इसका मतलब मैथ की आप टेंशन को छोड़ दें, मैथ का टेंशन डेविड सर के ऊपर, पूरी चीजों को एनालिसिस करते हुए क्या कंटेंट आपको पढ़ाना चाहिए, क्या पुलिस के एग्जाम में आने वाला है या क्या चीज आ चुकी है। मैं आपके सामने मेरे बच्चे कल से हम लाइव क्लास रहेंगे यूपी पुलिस को टारगेट करते हुए शाम के 5 बजे से। मेरे बच्चे उसमें मैं टॉपिक बाय टॉपिक प्रत्येक चीज लेके आया हूं। इसका मतलब यह है कि 18 टॉपिकों को मैं 15 क्लास के अंदर फिनिश करूंगा और मेरे साथी मैं उन क्वेश्चनों को लेके आया हूं जो पिछले 3-4 भर्तियों के दौरान 18, 19 और 9 ये तीनों भर्तियों में जितने क्वेश्चन बने हैं ओवरऑल क्वेश्चन का मैं डिस्कशन करूंगा एक बेहतरीन अप्रोच के साथ। तो आज हम Simple Interest पढ़ेंगे। पहले मेरे बच्चे 2 मिनट हम बेसिक को देखेंगे, उसके बाद क्वेश्चन पे बात करेंगे। तो आगे चलते हैं, देखें आज का कंसेप्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा मेरे भाई। हम लोग पढ़ेंगे Simple Interest को। तो Simple Interest का मतलब आप समझ रहे होंगे साधारण ब्याज। साधारण ब्याज का मेरे बच्चे एक बेहतरीन कंसेप्ट में लेके आया हूं एसआई का। तो आपको यह पता होना चाहिए एसआई क्या है। मेरे बच्चे एसआई Simple Interest है और Simple Interest मेरे बच्चे हमेशा किस पर लगता है? प्रिंसिपल पर। किस पर लगता है मेरे साथी? प्रिंसिपल पर। और कंपाउंड इंटरेस्ट हमेशा किस पर लगता है मेरे बच्चे? ब्याज पे ब्याज, अमाउंट पर। तो जैसा कि आपने यह पढ़ा होगा कि मेरे भाई देखो एसआई बराबर क्या होता है, आप कहोगे सर एसआई बराबर होता है principal into rate into T divided by 100। यह मेरे बच्चे Simple Interest का निकालने का फॉर्मूला है। यदि मैं आपसे यह कहूं कि भाई आगे आपको और क्या निकालना है, तो एक बात और याद रखना कि सपोज करो मैं ये अज्यूम कर लूं कि प्रिंसिपल की जो वैल्यू है वो 100 रुपए है, प्रिंसिपल की वैल्यू 100 है क्योंकि प्रिंसिपल अपने आप में 100 होता है। तो आप यदि इसके अंदर रखोगे तो ये हो जाएगा 100 इंटू आर इंटू टी और डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा मेरे साथी 100। मेरी बात गौर से सुनना और बात पसंद आए तो मेरे बच्चे क्लास को शेयर करना, 100 से 100 खत्म हो जाएगा। मैं यह कहना चाह रहा हूं कि मेरे साथी यदि रेट और टाइम का यदि आप मल्टीपल कर देंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको Simple Interest की परसेंटेज मिल जाएगी।
जैसे मैं ये कहूँ रेट 10% दो साल के लिए, तो रेट मेरे बच्चे एक साल के लिए होता है, एक साल के लिए 10%, तो दो साल के लिए ब्याज कितना बन जाएगा साथी? 20%। देखो अब मैं आपसे ये कहूँ क्या मुझे यहां से रेट निकालना है, तो आप ये कहोगे सर ये बनेगा S I into hundred, P R T में से आर यहां पर आ गया है मेरे साथी, ये क्या बनेगा? P into T. यदि मुझे निकालना हो टाइम तो आप ये कहोगे सर ये तो एस I into hundred होगा और मेरे बच्चे ये क्या बन जाएगा यहां पर पी आर। तो आज का जो मैं कंसेप्ट लेके आया हूं, आज मेरे बच्चे मैं इन दो चीजों पर कंसेप्ट लेके आया हूं कि भाई आपको रेट निकालना है, आपको टाइम निकालना है, तो कैसे चीजों को करना है और कैसी लैंग्वेज के क्वेश्चन आते हैं। ये टाइप का क्वेश्चन मेरे बच्चे मैंने यूपी पुलिस के अंदर प्रत्येक शिफ्ट के अंदर आते हुए देखा है। तो इस क्लास के माध्यम से मेरे बच्चे मैं उन टाइपों को लेके आ रहा हूं जो एग्जाम में सबसे ज्यादा पूछे जा रहे हैं। आगे चलते हैं। देखो ये टेलीग्राम चैनल जो स्टूडेंट हमारे प्यारे बच्चे ये कहते हैं, बोले सर इन क्लासों की जो पीडीएफ है वो कहां मिलेंगी, तो मेरे बच्चे आप टेलीग्राम चैनल से यहां से ले सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल का नाम है डेविड सर। डेविड सर इसका मतलब आप कहते हो इस स्कैन के द्वारा ले सकते हैं, या मेरे बच्चे मैथ बाय डेविड सर नाम से टेलीग्राम चैनल को सर्च कर कर हमारे साथ वहां जुड़ सकते हैं। जितने CAREER CRAFT के मेरे बच्चे नोटिफिकेशन है, जितनी आपके लिए मेरे भाई पीडीएफ है, या मैं ये कहूं क्लास के नोट्स हैं, जितनी चीजें हैं आपको यहां से मेरे बच्चे प्रोवाइड होती रहेंगी। आगे चलता हूं मैं अपने मिशन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, इसका साथी मुझे जवाब बताएं, इसका जवाब क्या होगा। यह छोटा सा क्वेश्चन मेरे साथी कई बार मैंने एग्जाम में आते हुए देखा है। क्या कहा है, यदि Simple Interest पर मेरे भाई एक साल बाद प्रिंसिपल और अमाउंट का जो रेशियो है वो मेरे साथी फाइव रेशियो सिक्स है, तो मुझे क्या निकालना है, रेट निकालना है। तो अब मेरी बात को थोड़ा गौर से सुनना। इसने कहा है मेरे भाई प्रिंसिपल और अमाउंट, प्रिंसिपल कितना है पांच, अमाउंट कितना है मेरे साथी छह। अब मुझे एक बात बताओ, मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है रेट। मेरे भाई यहां से ब्याज कितने रुपए मिल गया, आप कहोगे सर ब्याज का मिल गया एक रुपए। एक रुपए ब्याज का मिला है, कितने रुपए पर मेरे साथी पांच रुपए पर। कितने साल में, एक साल में। कितने साल में, एक साल में। तो इनटू में यहां एक करूंगा तो कोई प्रभाव नहीं, पांच एक पांच ही रहेगा। और रेट है मेरे बच्चे सौ से मैंने गुणा कर दिया। मैं उम्मीद करता हूं यह बात आपको क्लियर रूप से समझ में आ गई होगी। समझ में आ गई है तो मेरे बच्चे आंसर भी आपके समझ में आ जाएगा। इससे यह कितने बार कटेगा, बीस बार। मेरे साथी ये पांच रुपए से छह रुपए एक साल में कितने रेट से हो जाएगा, बीस percent. Option number correct D इसका परम सत्य आंसर है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने स्क्रीन पर लगा हुआ है, इसका जवाब बता दे मेरे साथी, इसका जवाब क्या होगा। इसने कहा यदि प्रिंसिपल और मेरे बच्चे तीन साल का साधारण ब्याज, थ्री इयर्स का Simple Interest का रेशियो मेरे साथी टेन रेशियो थ्री है, तो ब्याज की क्या निकालनी है मुझे दर। तो आपको यह पता होना चाहिए कि रेट मेरे बच्चे एनुअल वार्षिक होता है, इसका मतलब रेट एक साल का होता है। तो ये जो ब्याज है तीन रुपए मेरे बच्चे कै साल की है, तीन साल की, तो एक साल की ब्याज कितनी हो जाएगी, एक रुपए। तो मैं ये कह सकता हूं कि भाई ये तो हो गया प्रिंसिपल और ये हो गया मेरे साथी अमाउंट। तो क्या दे रखा है, ये ऐसा ही दे रखा है। क्या दे रखा है मेरे साथी, ऐसा ही। तो इधर देखें, ये मेरे भाई प्रिंसिपल और ये हो गया जी क्या एसआई, और एसआई मुझे कितना निकालना है, एक साल का, क्योंकि रेट मेरे भाई एक साल का होता है, बाकी आप जैसे चाहते हो बना लो। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं आपसे कि मेरे भाई दस रुपए तो हो गया प्रिंसिपल, तीन साल का ब्याज तीन रुपए, तो एक साल का ब्याज कितना हो जाएगा मेरे साथी, एक। क्या ये बात आपको समझ में आई कि तीन साल का तीन तो एक साल का एक। अब मेरा भाई मुझे निकालना क्या है, मुझे निकालना है रेट। तो एक बात बताओ, एक रुपए ब्याज मिला कितने रुपए पर, दस रुपए पर। यदि आप तीन रुपए को लेते ना तो यहां तीन से भाग देता तो बात वही आती जो है, इंटू क्या हो गया मेरे साथी हंड्रेड। मैं उम्मीद करता हूं यह बात आपको क्लियर रूप से समझ में आई होगी। यह क्या बन गया मेरे बच्चे, रेट का परसेंटेज। अब आप जब इसे सॉल्व करोगे तो मेरे भाई एक ये दस से ये सौ कितने बार कट जाएगा साथी, सौ। दस से कितने बार कट जाएगा, दस बार। कितने परसेंट रेट हो जाएगा मेरे साथी, रेट हो जाएगा जी दस परसेंट। दस परसेंट के रेट से तीन साल में दस रुपए पर कितना ब्याज मिल जाएगा मेरे साथी, इसको तीन रुपए ब्याज मिल जाएगा। ऑप्शन नंबर करेक्ट डी इसका परम सत्य आंसर है। तो आप जब रेट निकालोगे तो मेरे बच्चे ब्याज एक साल का निकाल लो, एक साल नहीं है जितना है उससे भाग दे दो, बात वही रहती है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन, इसका जवाब बताएं, इसका जवाब क्या होगा। सिंपल क्वेश्चन है मेरे भाई, यदि प्रिंसिपल और एक साल का ब्याज, प्रिंसिपल और वन ईयर के Simple Interest का रेशियो यदि पच्चीस अनुपात एक है तो मेरे साथी ब्याज का रेट क्या होगा। तो एक साल का ब्याज दे रखा है तो यहां से आप निकाल लेंगे क्या जी रेट का परसेंटेज। एक रुपए ब्याज मिला पच्चीस रुपए पर कितने मेरे भाई एक साल में, एक साल में, तो इंटू क्या हो गया सौ। यदि आप इसको पच्चीस से काटेंगे सौ को तो कितना रेट हो जाएगा मेरे साथी, चार परसेंट। मैं उम्मीद करता हूं यह बात आपको क्लियर रूप से समझ में आई होगी। इस लैंग्वेज के क्वेश्चन यूपी पुलिस के अंदर देखे गए, एसआई के अंदर भी देखे गए। तो मेरी कोशिश यही है कि मैं आपको मेरे बच्चे कम पढ़ाऊं, कम पढ़ाने के बाद में ज्यादा नंबर दूं। तो ज्यादा नंबर आप जब ही ले पाओगे कि किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और कहां से क्वेश्चन लिए गए। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार, इसका जवाब बता दें मेरे साथी, इस क्वेश्चन का जवाब क्या होगा। क्या कहा है, यदि एक निश्चित राशि पर दो साल, दो साल का मेरे बच्चे Simple Interest प्रिंसिपल का कितना है, एक बट्टे पांच है, तो मेरे साथी ब्याज का मुझे क्या निकालना है, रेट निकालना है। तो मेरी बात थोड़ा गौर से सुनना, ये क्या कहना चाह रहा है क्या मेरे भाई दो साल में इसे पांच रुपए पर कितना ब्याज मिला है, एक। तो मैं ये कह सकता हूं ये तो प्रिंसिपल है और मेरे बच्चे ये क्या है, ये Simple Interest है। तो साधारण ब्याज हमेशा किस पर लगती है मेरे साथी, प्रिंसिपल पर। अब मुझे एक बात बताएं कि पांच रुपए पर एक रुपए ब्याज मिला, कितने साल का, आप कहोगे दो। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं निकालना क्या है आपको, रेट। अब मेरी बात को थोड़ा गौर से सुनना, यदि दो साल में एक रुपए तो एक साल में कितना मिला होगा, पचास पैसे, या फिर ऐसे सेट करें एक रुपए ब्याज मिला है पांच रुपए पर, कितने साल में साथी, दो में। परसेंटेज है सौ से यहां से गुणा कर दिया और आप अपने मिशन तक पहुंच गए। कैलकुलेशन कर लें मेरे भाई, जब कैलकुलेशन आप करेंगे तो एक ही चीज कहेंगे कि सर यदि मैं पांच दूनी दस, दस को मेरे भाई सौ, दस से सौ को काटोगे तो कितने बार कटेगा, दस बार। क्या रेट रहा होगा मेरे साथी, दस परसेंट। बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, गलत मत कर देना, भयभीत नहीं होना है मेरे बच्चे जब डेविड सर के साथ जुड़े हुए हैं। डेविड सर का स्टूडेंट कभी वीट नहीं होता, क्योंकि मेरे बच्चे जमीनी स्तर से लेके हाई लेवल तक चीजें पूरी यहां पर होती हैं। पर फिलहाल में मैंने यूपी पुलिस और SSC जीडी को टारगेट कर रखा है। मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं, मैं वो पढ़ा रहा हूं जो एग्जाम में पूछी गई है या पूछे जाने की मेरे बच्चे पूरी पॉसिबिलिटी है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर पांच, इसका जवाब बता दें, इसका जवाब क्या होगा। देखो इस लैंग्वेज से भी क्वेश्चन पूछता है। एक निश्चित मेरे बच्चे धनराशि कितने समय में, समय के बारे में पूछ रहा है, कितने समय में पंद्रह परसेंट वार्षिक Simple Interest के रेट से चार गुनी हो जाएगी। तो अब मुझे एक बात बताओ, कोई धनराशि अपने आप का चार गुना, इसका मतलब मैं यह कह सकता हूं यह तो बनेगा प्रिंसिपल मेरे साथी और यह बनेगा अमाउंट। कोई धनराशि चार गुनी हो जाती है, यदि मेरे साथी मूलधन एक रुपए है तो अमाउंट कितने रुपए होगा, चार रुपए, चार गुना हो गया। अब मुझे एक बात बताओ, चार रुपए पे से तीन रुपए हुए मेरे साथी, ब्याज कितनी आ गई? आप कहोगे सर ब्याज आ गई तीन रुपए। आपको क्या निकालना है, टाइम, टाइम निकालना है। तो टाइम बराबर क्या होता है मेरे बच्चे, एसआई, एसआई मिल गई तीन रुपए, कितने रुपए पर, एक रुपए पर, कितने रेट से, पंद्रह परसेंट के रेट से, और इंटू क्या हो गया, सौ। यदि मेरे भाई टाइम पूछेगा तो ये तो रहेगा ईयर्स में, रेट पूछेगा तो ये किसमें हो जाएगा, परसेंटेज में। तो अब यहां से मुझे बताएं, तीन से पंद्रह पांच बार कटेगा और पांच से सौ मेरे साथी कितने बार, बीस साल में, ट्वेंटी ईयर्स में ये मेरे भाई पंद्रह परसेंट के रेट से, पंद्रह परसेंट के रेट से बीस साल में अपने आप का कितना गुना हो जाएगा मेरे साथी, चार गुना। ये आपसे पूछा गया है। मैं उम्मीद करता हूं यह बात आपको क्लियर रूप से समझ में आ गई होगी। क्वेश्चन नंबर चलते हैं मेरे साथी नेक्स्ट की तरफ। देखो क्वेश्चन नंबर छह, कोई प्रिंसिपल Simple Interest के रेट से बीस साल में कितना गुना हो जाता है मेरे साथी, छह गुना। तो ब्याज की रेट निकालना है। वही क्वेश्चन, वही कंसेप्ट, वही लैंग्वेज। ये प्रिंसिपल, ये हो गया जी अमाउंट। कोई प्रिंसिपल अपने आप का छह गुना, यदि प्रिंसिपल एक रुपए है तो मेरे बच्चे अमाउंट हो जाएगा छह, प्रिंसिपल दो रुपए है, अमाउंट हो जाएगा बारह। अब मेरी बात गौर से सुने मेरे भाई, एक रुपए पैसे छह रुपए बन गए, ब्याज का कितने रुपए बन गया मेरे साथी, पांच। कितने रुपए पर, एक रुपए पर। कितने साल में, बीस साल में। और इंटू क्या हो गया मेरे साथी, हंड्रेड। मैं उम्मीद करता हूं यह बात आपको क्लियर रूप से समझ में आ गई होगी। यह क्या निकल आया मेरे साथी, ये रेट की परसेंटेज। क्लियर हो गई बात है। अब आप इसको सॉल्व कर लें। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो पांच से बीस जाएगा चार बार, चार से सौ जाएगा मेरे बच्चे पच्चीस बार। पच्चीस परसेंट के रेट से बीस साल में ये अपने आप का कितने परसेंट हो जाएगा साथी, ये अपने आप का कितने गुना हो जाएगा, छह गुना। ये चीज आपसे पूछा गया है। मैं उम्मीद करता हूं यह चीज आपको क्लियर रूप से समझ में आ रही होगी। आगे चलते हैं question number next, question number सात। यह भी सिंपल क्वेश्चन है। कोई प्रिंसिपल मेरे भाई, कोई प्रिंसिपल Simple Interest के रेट से मेरे भाई दस साल में कितने गुना हो जाता है साथी, दो गुना हो जाता है। तो ब्याज की क्या निकालनी है, दर निकालनी है। तो बात वही है, काम वही है, लैंग्वेज वही है। अब मेरे भाई इसका जवाब बता दें। तो आप ये कहोगे, बोले सर ये कितने गुना हो जाता है, दो गुना। यदि ये प्रिंसिपल एक है ना तो अमाउंट हो गया मेरे भाई दो। अमाउंट का मतलब आप जानते होंगे इसमें प्रिंसिपल भी शामिल है और मेरे साथी इसमें ब्याज भी शामिल है। क्लियर। अब बताओ किससे रेट से मेरे भाई, अब बताओ इसका जवाब क्या होगा। तो एक बात बता दो, ये एक रुपए पैसे दो रुपए हुआ, तो मैं ये कह सकता हूं एक रुपए ब्याज मिल गया है, कितने रुपए पर, एक रुपए पर। कितने साल में मेरे भाई, दस साल में। और इंटू क्या हो गया मेरे साथी? हंड्रेड। परसेंटेज में चेंज हो गया ये, और यही चीज हमसे पूछना चाह रहा है। तो अब आप क्या करेंगे? अब आप कुछ नहीं करेंगे। इसे मेरे भाई दस से यह कितने बार कट जाएगा? दस बार। दस परसेंट के रेट से यह क्या हो जाएगा मेरे साथी? यह दोगुना हो जाएगा। कितने साल में? बीस साल में। मैं उम्मीद करता हूं कितने साल में? दस साल में। कितने गुना हो जाएगा साथी? दो गुना हो जाएगा। यह चीज मुझसे पूछा गया है। इस लैंग्वेज के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। आगे चलता हूं, क्वेश्चन नंबर आठ, इसका जवाब बता दें। इसने कहा है कि मेरे भाई यदि Simple Interest, यदि Simple Interest पर तीन साल बाद मेरे साथी प्रिंसिपल और अमाउंट, मूलधन और मिश्रधन का अनुपात सात अनुपात तेरह है, तो मेरे साथी ये ब्याज का रेट क्या रहा होगा? तो अब मेरी बात को गौर से सुने। मैं ये कह रहा हूं जी, ये तो हो गया प्रिंसिपल, ये हो गया अमाउंट। सात रुपए पैसे रुपए बन गए जी तेरह, सात पर कितने रुपए बन गए? तेरह। सात से जितना ज्यादा है ना वो मेरे साथी ब्याज है। मैं ये कह सकता हूं यह Simple Interest कितना हो गया मेरे साथी? Simple Interest हो गया छह रुपए। छह रुपए कितने साल का है? यह छह रुपए है तीन साल का। तो अब मुझे एक बात बताओ, एक रुपए मेरे भाई एक साल में कितना ब्याज मिला होगा? तीन। तो बात वही रहेगी, तीन दूनी छह। एक साल में कितना रुपए मिला होगा मेरे साथी? दो। ब्याज का एक साल में कितने रुपए मिला होगा? दो। तो बात वही आएगी, क्या तो तीन से छह को वहां काट दो या फिर मेरे बच्चे ऐसे निकालो। तो आपको क्या निकालना है? रेट का परसेंटेज। जब आप रेट का परसेंटेज निकालोगे तो सात रुपए पर एक साल में कितने रुपए मिले? दो। सात रुपए पर एक साल में कितने रुपए मिले मेरे साथी? दो। सौ से गुणा कर लो, या फिर आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं two into one by seven, two into one by seven. अब मेरे साथी ये दो हो गया, एक बट्टे सात की वैल्यू होती है चौदह सही दो बट्टे सात परसेंट। ये बात क्लियर है? मैं उम्मीद करता हूं ये सब कुछ चीजें छोटी छोटी चीजें हैं, यही करनी है आपको मेरे बच्चे, और कुछ नहीं करना है। क्लियर है? मैं सीखने के लिए पेन चलाने से पहले दिमाग चलाओ। अब मेरे भाई पूरी तरह से फोकस हमारा यूपी पुलिस एग्जाम को लेके है। मैथ की मेरे भाई सौ परसेंट गारंटी। जिस स्टूडेंट ने लगभग लगभग पंद्रह से बीस दिन हमारे साथ गुजारे और हमारी क्लासें देखी, तो मैं ये विश्वास दिलाता हूं मेरे दोस्त, बीस में से अठारह उन्नीस क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर पाओगे, क्योंकि मैं जो पढ़ाता हूं वो एग्जाम के अकॉर्डिंग ही पढ़ाता हूं और सिलेबस के अकॉर्डिंग कि एग्जाम का लेवल क्या है और इसका सिलेबस क्या है और कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। आगे चलते हैं। अब देखो इसको निकालें तो आप इसको सॉल्व करेंगे, चौदह दूनी हो गया जी अट्ठाईस, दो दूनी हो गया चार, और डिवाइडेड बाई क्या हो गया मेरे बच्चे? Seven. Twenty eight four by seven percent के मेरे बच्चे रेट से ये कितने साल में? तीन साल में इसका मेरे भाई जवाब बन जाएगा twenty eight four by seven percent. मैं उम्मीद करता हूं तो आपको कुछ नहीं करना था, ये जितना कार्य आपने किया है डायरेक्ट मेरे बच्चे यहां से निकाल सकते थे। बात वही है जो मेरे बच्चे आप चाहते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, इसका जवाब बता दें मेरे साथी। ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछा गया है, सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट जो भयभीत हुआ है वो मेरे बच्चे देखो यहां भी फ्रैक्शन दे रखा है और देखो समय में भी मेरे बच्चे फ्रैक्शन दे रखा है। डरना नहीं है, नेम के अनुसार काम करना है। इधर देखो, कोई धनराशि Simple Interest के रेट से वन बाई फोर ईयर्स में स्वयं का इकतालीस बट्टे चालीस गुना हो जाती है, तो मेरे साथी ब्याज का रेट निकालना है। इसका ब्याज का रेट क्या था? देखो मैं यह कहना चाह रहा हूं, चालीस से कितने रुपए बन गए मेरे भाई? इकतालीस। फोर्टी से कितने रुपए बन गए? Forty one. तो यह तो है मेरे साथी प्रिंसिपल और यह है अमाउंट। अब एक बात बताओ, अमाउंट में से प्रिंसिपल को यदि मैं माइनस कर दूं तो मेरे साथी मुझे क्या मिल जाएगी? ब्याज। ब्याज मिल गया जी कितने रुपए? एक रुपए। अब यहां से आप आसानी के साथ बना सकते हैं। देखें, मैं यह कहना चाह रहा हूं मुझे चाहिए रेट। अब आप ये कहोगे एक रुपए ब्याज मिला है सर, कितने रुपए पर साथी? चालीस रुपए पर। कितने रुपए पर? चालीस रुपए पर। एक बट्टे चार, यहां क्या करोगे? एक बट्टे चार, तो मेरे साथी एक तो यहां हो जाएगा और चार यहां चला जाएगा और इंटू हो गया सौ। आपको कुछ नहीं करना था, सिर्फ मेरे साथी इतना ही करना था। अब आप इसके जवाब तक कैसे पहुंचोगे, मेरी बात गौर से सुने। मैं यह कहना चाह रहा हूं मेरे साथी, इससे यह कितने बार कटेगा? दस बार। और दस से यह सौ कितने बार कट जाएगा? टेन बार। इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो कितना बन जाएगा मेरे साथी? हंड्रेड परसेंट। मैं उम्मीद करता हूं यह सब कुछ बात आपको क्लियर रूप से समझ आ गई होगी। आगे चलता हूं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने स्क्रीन पर लगा हुआ है मेरे साथी, इसका मुझे जवाब बताएं, इसका जवाब क्या होगा। इसने क्या कहा है, किसी प्रिंसिपल पर बीस वर्षों में मिलने वाला Simple Interest मेरे साथी अमाउंट का कितना दे रखा है? टू बाई फाइव। तो ब्याज का क्या निकालना है? रेट। तो इसके अंदर सिर्फ एक ही चीज है जिसको हमें सीखना है। अब एक बात बताओ, इसको जो Simple Interest मिला है ना, वो किस पर मिला है साथी? अमाउंट पर। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं आपसे कि भाई टू बाई फाइव इसको जो ब्याज मिला है वो किस पर मिला है? अमाउंट पर। यदि अमाउंट मेरे साथी पांच रुपए है तो ब्याज कितने रुपए है? दो रुपए। पांच रुपए अमाउंट, दो रुपए ब्याज, तो प्रिंसिपल कितना होगा मेरे साथी? तीन रुपए। प्रिंसिपल यहां से कितना रुपया आ गया? तीन रुपए। अरे अमाउंट में से ब्याज को माइनस करूंगा तो आपको क्या मिलेगा मेरे साथी? प्रिंसिपल। अब आपको निकालना है रेट। तो मेरे साथी मैं ये चीज आपसे कह भी चुका हूं, एक बात बताओ, ब्याज किस पे मिलता है? Simple Interest में मेरे बच्चे, Simple Interest में जो ब्याज मिलता है वो प्रिंसिपल पर। तो मैं यह कह सकता हूं तीन रुपए प्रिंसिपल था, तो मेरे साथी दो रुपए क्या मिला ब्याज। कितने सालों में? आप कहोगे जी बीस सालों में, और इंटू क्या हो गया मेरे साथी हंड्रेड। मैं उम्मीद करता हूं यह बात आपको समझ में आई होगी। तो यह चीज आपको पता होना चाहिए कि किस कंडीशन में मेरे भाई क्या होता है। तो एक बात बताओ, ब्याज अमाउंट पर नहीं मिलता, ब्याज मिलता है प्रिंसिपल पर। तो प्रिंसिपल मेरे भाई अमाउंट में से ऐसा ही गया, तो क्या मिला आपको? ये मेरे भाई आपको प्रिंसिपल मिल गया। अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको एक ही चीज नजर आएगी, क्या सर ये कितना हो गया? देखो दो से ये कितने बार चला गया? दस बार। और ये मेरे साथी दस से कितने बार गया? दस बार। दस में तीन का भाग दूँगा तो ये बन जाएगा मेरे साथी three one by three percent, three one by three percent इसका परमसत आंसर होगा। इनमें से मेरे भाई कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर करेक्ट डी मेरे बच्चे इसका परमसत आंसर हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं ये सब कुछ बातें आपको समझ आ रही होंगी। तो इसके अंदर कुछ नहीं था, सिर्फ आपको यह देखना था कि मेरे भाई किस पर कैलकुलेट करना है। इसका जवाब बताएं, क्वेश्चन नंबर मेरे बच्चे ग्यारह, बताएँ इसका जवाब क्या होगा। इसने मुझसे यह कहा है कि भाई किसी प्रिंसिपल पर मेरे साथी दस वर्षों में मिलने वाला ब्याज, सिंपल मिलने वाला साधारण ब्याज उस राशि का दो बट्टे पांच है, तो मेरे बच्चे रेट क्या होगा? तो एक बात बताओ, प्रिंसिपल पर कितना मिला है? दो रुपए। तो सिंपल सी बात थी क्या भाई टू बाई फाइव ये फ्रैक्शन दे रखा है, इसको जो ब्याज मिल रहा है वो प्रिंसिपल मूलधन पे मिल रहा है। यदि मूलधन पांच रुपए है तो मेरे साथी ब्याज कितने रुपए है? दो रुपए। तो आपको क्या निकालना है? रेट। आप रेट निकालेंगे तो आप ये कहोगे सर पांच रुपए प्रिंसिपल था, दो रुपए से ब्याज के मिले, कितने साल में मेरे साथी इसको मिले? दस साल में। परसेंटेज का मेरे भाई मामला है, सौ से गुणा करना पड़ेगा। ये रेट की परसेंटेज पूछी तो आप ये कहोगे क्या सर ये दो से, तो आप एक काम करें दो से या पांच बार कट गया और पच्चीस चौका हो गया सौ, कितने परसेंट आ जाएगा मेरे साथी? Four percent. आंसर इसका कितना बन जाएगा? चार परसेंट। मैं उम्मीद करता हूं यह बात क्लियर रूप से समझ आ गई होगी। या आप ऐसे भी कर सकते हो, पांच इंटू दस पचास, पचास से सौ दो बार कर जाएगा, दो दूनी कितना हो जाएगा? चार। यह आपके ऊपर है कि आप कैसे इसको काटना चाहते हैं। क्लियर हो गई बात। सामने खड़ी मंजिल इंकत से हमें बुलाती है, मेहनत करने वालों के माथे पे तिलक लगाती है। सफलता उसी को मिलती है मेरे बच्चे जो कंटिन्यूटी तरीका से, सच्ची श्रद्धा से, ईमानदारी के साथ मेहनत करता है। आगे चलते हैं question number next, question number बारह। ये मेरे बच्चे सेम क्वेश्चन है। Simple Interest के रेट से मेरे बच्चे किसी वार्षिक दर से धनराशि चार वर्ष में कितना हो जाता है मेरे बच्चे? Four by seven by four के बराबर हो जाता है। तो अब मेरी बात सुनना, कितना हो जाता है मेरे बच्चे? सात बट्टे चार। ये प्रिंसिपल था और मेरे भाई ये बढ़कर हो गया सात, इसका मतलब ये अमाउंट। तो साथ ही इसका Simple Interest क्या होगा? तो सात रुपए अमाउंट, चार रुपए प्रिंसिपल, तो ब्याज के कितने रुपए बनेंगे मेरे साथी? तीन। मुझे लिखाना है रेट, रेट लिखाना है मेरे भाई। चार रुपए प्रिंसिपल था, तीन रुपए जी ब्याज के मिल गए, कितने साल में? चार साल में, और इंटू क्या हो गया साथी? सौ। मैं उम्मीद करता हूं यह बात आपको क्लियर रूप से समझ आ गई होगी। अब देखो, अब कैसे करेंगे इसे। यह कितना हो गया मेरे भाई? देखो यह चार से चला गया जी कितने बार? पच्चीस बार, क्लियर है। यह पच्चीस ही हो गया पिछहत्तर और डिवाइडेड बाई चार, अट्ठारह चौक होते हैं बहत्तर, बच गया तीन और नीचे हो गया चार, अट्ठारह सही तीन बट्टे चार परसेंट के रेट से मेरे साथी ये चार साल में कितना हो जाएगा? कितने साल में? चार साल में चार रुपए के कितने रुपए बन जाएंगे? सात। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपके सामने स्क्रीन पर लगा हुआ है मेरे साथी, इसका मुझे जवाब बताएं कि इसका जवाब क्या होगा, इसका जवाब क्या होगा, इसका मुझे जवाब बताएं। देखो इसने कहा है कि भाई किसी वर्ष में आठ परसेंट के Simple Interest के रेट से मेरे भाई साधारण ब्याज और मूलधन, मूलधन और इसका मेरे बच्चे मिश्र धन का अनुपात कितना है? पांच अनुपात सात। तो मुझे क्या लिखाना है मेरे साथी? समय लिखाना है। तो मुझे लिखाना है टाइम। अब मुझे एक बात बताना, ये पांच रुपए तो है मेरे बच्चे प्रिंसिपल, सात रुपए है अमाउंट, तो ब्याज के कितने रुपए मिल गए? ब्याज के मिल गए जी दो रुपए। कितने रुपए पर मेरे साथी? पांच रुपए पर। कितने परसेंट रेट से? आठ परसेंट के रेट से, और इंटू क्या हो गया साथी? सौ। मैं उम्मीद करता हूं ये सब बातें आपको क्लियर रूप से समझ आ रही होंगी। रेट होगा तो परसेंटेज, टाइम होगा तो ईयर। तो देखो ये इससे कितने बार कट गया? चार बार। पांच चौक कितना हो गया मेरे साथी? बीस। ये पांच चौक कितना हो गया? बीस। और बीस से सौ कितने बार कटेगा मेरे साथी? बीस से सौ कटेगा पांच बार। बीस से जो सौ है वो कितने बार कट जाएगा मेरे साथी? बीस से सौ कट जाएगा पांच बार। कितने साल में? पांच साल में। मैं उम्मीद करता हूं ये बातें आपको क्लियर रूप से समझ में आई होंगी। दो से आठ चार बार, पांच चौक बीस, बीस से मेरे भाई सौ पांच बार। ऑप्शन नंबर करेक्ट मेरे भाई बी इसका परम सत्य आंसर है। इस लैंग्वेज के क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे, गलती नहीं करना है मेरे बच्चे, एक बार अच्छे से पढ़ना है। क्वेश्चन नंबर चौदह आपके सामने स्क्रीन पर देखो, इसने क्या कहा है। ये मेरे भाई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टू स्टार कर लेना। ये इस लैंग्वेज का क्वेश्चन देखने के लिए मिलता है। किसी धनराशि पर Simple Interest मेरे भाई चार बट्टे पांच गुना है, किसी धनराशि पर साधारण ब्याज प्रिंसिपल का चार बट्टे पांच गुना है। यदि ब्याज दर और समय अवधि कैसी है मेरे बच्चे, बराबर है। यदि कभी ब्याज और समय अवधि बराबर है तो मेरे बच्चे ब्याज का क्या निकालना है, रेट। मेरी बात गौर से सुनना, यदि कभी टाइम और Simple Interest, ए, क्या कहा है, ब्याज की दर, टाइम और मेरे बच्चे रेट, टाइम और रेट यदि कभी इक्वल है तो मेरे भाई मेरी बात गौर से सुनना, बेसिक से भी आप इसे निकाल सकते हो। बेसिक से यदि आप निकालोगे तो क्या करोगे, देखो ब्याज हो जाता है मेरे बच्चे चार बट्टे नौ, नौ रुपए यदि प्रिंसिपल है तो चार रुपए क्या हो गया इसका Simple Interest. सुनना मेरी बात को, तो ब्याज बराबर क्या होता है, ब्याज बराबर होता है मेरे बच्चे मूलधन नौ गुणा दर। तो मैं यह कह लेता हूं भाई ये दोनों अपने आप में इक्वल है, तो मैंने मान लिया मेरे भाई टाइम भी एक्स ईयर है और रेट भी मेरे भाई एक्स परसेंट है, तो यह क्या हो गया, ब्याज बराबर मूलधन गुणा दर और गुणा समय और बट्टे क्या हो गया सौ। मैं उम्मीद करता हूं यह बात आपको क्लियर रूप से समझ में आ रही होगी। समझ आ रही है तो क्लास को शेयर करें और मेरे भाई जिन स्टूडेंटों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब भी करें। यह हो गया एक्स स्क्वायर बराबर, ये मेरे साथी एक्स स्क्वायर बराबर होगा चार सौ और डिवाइडेड बाई क्या होगा नौ। यदि मैं एक्स की बात कहूंगा तो यह हो जाएगा जी बीस बट्टे तीन, क्लियर है। तो यह क्या हो जाएगा six two by three percent, छह सही दो बट्टे तीन परसेंट। मेरी बात हमेशा एक बात और याद रखना कि मेरे भाई यदि कभी टाइम और रेट दोनों कैसे हैं इक्वल है तो आपको रेट निकालना है तो कुछ नहीं करना, अंडर रूट यह बन जाएगा मेरे भाई टाइम्स और इंटू हो जाएगा टेन। यदि मेरे भाई रेट पूछ रहा है तो यहां परसेंटेज लगेगा, यदि टाइम पूछेगा तो यही बनेगा टाइम्स और मेरे बच्चे इंटू टेन और ईयर्स टाइम पूछेगा तो ईयर्स होगा। कुछ नहीं करना है आपको, सिर्फ और सिर्फ ये बात याद रखनी है, इसके अलावा कुछ नहीं। तो आपको क्या निकालना है, देखो रेट, यदि आपको रेट निकालना है तो अंडर रूट ये कितना हो गया मेरे भाई फोर बाई नाइन और इंटू क्या हो गया टेन, अंडर रूट के बाहर है ये हो गया, इसका बन गया दो, इसका बन गया तीन और ये मेरे भाई दस है, इसकी वैल्यू होगी six two by three percent. मैं उम्मीद करता हूं ये बात आपको क्लियर रूप से समझ में आ गई होगी। इस क्वेश्चन के निकालने का ये तो मेरे भाई बेसिक आधार था और मेरे बच्चे ये एक एग्जाम पैटर्न था। आपको यदि एग्जाम में बनाना है तो मेरे भाई इस बात को याद रखना है, रेट होगा तो परसेंटेज होगा, टाइम होगा तो समय होगा। इसका जवाब बताएं, इसका जवाब क्या होगा? दस परसेंट वार्षिक Simple Interest के रेट से कितने समय में कोई राशि मेरे भाई दो गुनी हो जाएगी? इसका जवाब आप बताएंगे। देखो इसका क्या जवाब होगा, मैं यह कह सकता हूं यह तो बन गया प्रिंसिपल और यह बन गया अमाउंट। क्लियर है बातें? ये प्रिंसिपल ये अमाउंट, दो गुने का मतलब यह है कि प्रिंसिपल एक रुपए होगा तो अमाउंट दो रुपए बनेगा। कितने रुपए ब्याज मिल गया है मेरे साथी? एक रुपए। एक रुपए ब्याज मिला है कितने पर? एक पर। क्या पूछ रहा है ये?
दस परसेंट के रेट से टाइम पूछ रहा है, क्लियर है? कितने प्रिंसिपल एक मिल गया, कितने रेट से? दस परसेंट के रेट से, और इनटू मेरे साथी क्या हो जाएगा? सौ। ये क्या बन गया? ईयर्स बन गया, ये समय। तो इससे ये कितने बार कटेगा? दस बार। दस साल के अंदर मेरे साथी, दस साल के अंदर दस परसेंट के रेट से ये कितना गुना हो जाएगा? दो गुना। मैं उम्मीद करता हूं ये बात आपको क्लियर रूप से समझ में आ रही होगी। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। देखो ये एक अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे साथी, डबल स्टार क्वेश्चन है। इसका जवाब बताएं, इसका जवाब क्या होगा? इस लैंग्वेज का क्वेश्चन यूपी पुलिस एग्जाम में दो हज़ार नौ में भी दिखा और अठारह और उन्नीस में भी दिखा। क्या कहा है, गौर से पढ़ना। इसने कहा है कि भाई सोलह सही दो बट्टे तीन परसेंट के एनुअल रेट से कितने वर्षों में किसी धनराशि पर Simple Interest धनराशि के बराबर है। अब मेरी बात को थोड़ा गौर से सुनना, इसने क्या कहा है कि भाई इसका जो साधारण ब्याज है ना, वो मेरे बच्चे किसके इक्वल है? प्रिंसिपल के। साधारण ब्याज किसके इक्वल है मेरे बच्चे? प्रिंसिपल के। तो मैं ये कह सकता हूं कि भाई ये बन गया जी प्रिंसिपल रेशियो एसआई। ये दोनों अपने आप में कैसे हैं साथी? ये इक्वल है। यदि ये एक है तो मेरे भाई ये भी एक है। अब मेरी बात को सुनना गौर से, मैं कहना क्या चाहता हूं। इसने कहा कितना? सोलह सही दो बट्टे तीन परसेंट। तो सोलह सही दो बट्टे तीन परसेंट की वैल्यू को यदि आप लोगे तो यह कितना बनेगा? एक बट्टे छह। सुनना मेरी बात को। अब एक बात बताओ कितने समय में, तो एक बात बताओ, प्रिंसिपल तो हो गया जी छह रुपए, प्रिंसिपल तो मेरे साथी कितना रुपए हो गया? छह रुपए। प्रिंसिपल हो गया छह रुपए। तो इसको भी मेरे भाई कितना बनना है? इसको भी छह बनना है। जब इसको छह बनना है ना तो इसमें छह से गुणा करना पड़ेगा। तो इसमें जब छह से गुणा करूंगा ना तो टी की जो वैल्यू है मेरे बच्चे कितना हो जाएगा? Six years. टी की जो वैल्यू है कितने साल हो जाएगी? छह साल। तो इस बात को भी याद रखना है कि प्रिंसिपल और ब्याज जब दोनों बराबर होंगे तो यह कंडीशन बनेगी। या फिर मैं यह कह सकता हूं कि भाई आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, जैसे मैंने आपको यह बताया कि मेरे भाई Simple Interest की जो परसेंटेज है ना वो मेरे भाई रेट और टाइम के मल्टीपल से मिलती है। किससे मिलती है? रेट और टाइम के मल्टीपल से। तो एक बात बताओ, रेट क्या है? सोलह सही दो बट्टे तीन परसेंट। तो इसकी वैल्यू कितना हो गया? एक बट्टे छह। मुझे ब्याज और मेरे भाई प्रिंसिपल दोनों बराबर लानी है, तो इसका मतलब इसमें कितने से गुणा करूंगा एक बन जाए। आप कहोगे छह से, छह से गुणा करूंगा तो ये कितना बन जाएगा? एक। ये ब्याज हो गई, ये प्रिंसिपल। तो मेरे भाई इसका जो जवाब बनेगा ना वो कितना बनेगा? सिक्स। ये बेहतरीन क्वेश्चन था, बेहतरीन क्वेश्चन की बेहतरीन आपको मेरे मेरे बच्चे अप्रोच बताई। क्लियर हो गई बात। आगे चलते हैं, इसका जवाब बताएं, इसका जवाब क्या होगा? क्वेश्चन नंबर मेरे साथी सत्रह का जवाब क्या होगा?
देखो ये मेरे भाई बार बार पूछा गया क्वेश्चन है, टू स्टार नहीं मेरे भाई थ्री स्टार लगाना। देखो क्या कहा है, किसी आ, Simple Interest के किसी दर से किसी समय अवधि के लिए मेरे साथी प्रिंसिपल और अमाउंट का जो रेशियो है वो तीन अनुपात चार के अनुपात में है। उसके तीन वर्ष बाद, उसके तीन वर्ष के बाद मेरे बच्चे उसी ब्याज के उसी रेट से मूलधन और मिश्रधन प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो पांच रेशियो सात हो जाता है। तो मेरे साथी ब्याज की क्या बतानी है, दर बतानी है। एक अच्छा क्वेश्चन है, मैं यह कहना चाह रहा हूं मेरे भाई, ये प्रिंसिपल है, ये अमाउंट है, मुझे नहीं पता कि कितने साल के बाद ये मेरे भाई चार रुपए पर एक रुपए ब्याज मिलने के बाद पांच हो गया। तो मैं ये कह सकता, मैं ये कहना चाह रहा हूं प्रिंसिपल चार है तो मेरे साथी अमाउंट है पांच। पर इसने यहां एक बात को और क्लियर किया है कि भाई क्या तीन बरस के बाद उनका जो रेशियो है ना, थ्री इयर्स के बाद उनका जो रेशियो है वो कितना हो जाता है, पांच अनुपात सात। ये कितना हो जाता है मेरे साथी, ये पांच अनुपात सात हो जाता है। कब? तीन वर्ष के बाद। तो मेरे भाई एक चीज मुझे बताओ, प्रिंसिपल क्वोशेंट है, प्रिंसिपल निश्चित होगा, इसका मतलब यहां प्रिंसिपल चार है या पांच। पहले यदि मेरे भाई मैं ब्याज निकालूंगा तो प्रिंसिपल पे निकलेगी, तो प्रिंसिपल दो थोड़ी नहीं होंगे, प्रिंसिपल होगा एक। इसका मतलब मैं यह कहना चाह रहा हूं, इसके अंदर तो आप कर दो जी पांच से गुणा, तो यह भी पांच से गुणा हो जाएगा। अब मेरे साथी इसके अंदर कर दो आप चार से गुणा, इसके अंदर क्या करोगे, चार से गुणा, यह भी चार से गुणा होगा। अब आपको एक बात समझ में आ गई होगी कि मेरे भाई ये प्रिंसिपल हो गया बीस और मेरे साथी ये भी प्रिंसिपल हो गया बीस। जब ये प्रिंसिपल बीस हुआ तो ये अमाउंट हो गया जी पच्चीस और मेरे साथी ये अमाउंट हो गया कितना, अट्ठाईस। अब एक बात बताओ कि भाई तीन साल में ये पच्चीस से कितना हो गया अट्ठाईस, तीन साल के अंदर ये पच्चीस से कितना हो गया अट्ठाईस। ये तीन रुपए क्या मिला है मेरे साथी, ब्याज मिला है। तीन रुपए क्या मिला है, ये ब्याज मिला है। पच्चीस से जो अट्ठाईस हुआ है ना, तो प्रिंसिपल तो इक्वल होगा, जो बढ़ेगा वो क्या बढ़ेगा, ब्याज। तो मुझे निकालना क्या है, मुझे निकालना है जी रेट। अब एक बात बताओ, प्रिंसिपल कितना है बीस, बीस रुपए पर कितने रुपए मिले हैं मेरे साथी, तीन। कितनी साल में, तीन साल में, और इंटू क्या हो गया साथी, हंड्रेड। मैं उम्मीद करता हूं यह बात आपको क्लियर रूप से समझ में आई होगी। समझ में आई है तो कमेंट कर कर मेरे बच्चे क्लास के बारे में बताएं कि क्लास आपको कैसी लग रही है। क्लियर है? सामने खड़ी मंजिल इंकित से हमें बुलाती है, मेहनत करने वालों के माथे पे तिलक लगाती है। मेरे साथी अब इसका जवाब बता दें, ये तीन से तीन खत्म, और यह 20 से 100 कितने बार कटेगा? 5%। इसका जो जवाब होगा मेरे साथी क्या होगा? 5%। मैं उम्मीद करता हूं यह बात आपको क्लियर रूप से समझ में आ रही होगी। समझ में आ रही है तो क्लास को मेरे बच्चे शेयर करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको क्लासेस कैसी लग रही हैं। देखो इसका जवाब, इसका जवाब दोगे मेरे बच्चे, ये आपके लिए होमवर्क है। इसका जवाब दोगे आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से। ये एच डब्ल्यू है, इसका जवाब दोगे कमेंट माध्यम से कि मेरे बच्चे इसका जवाब क्या होगा। आगे चलते हैं। Thank you class. यदि आपको यह लगता है कि सर डेविड सर का पढ़ाने का तरीका, डेविड सर का कंटेंट और डेविड सर के कंटेंट का सीक्वेंस यदि आपको पसंद आता है तो मेरे बच्चे क्लास को लाइक कर देना, क्लास को मेरे बच्चे शेयर कर देना और कमेंट कर कर जरूर बताना है ये क्लासें आपको कैसी लग रही हैं। और जिन मेरे प्यारे विद्यार्थियों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे साथी चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लेना, जिससे CAREER CRAFT परिवार की जितनी सुविधा है वो आप तक पहुंच सके। मैं उम्मीद करता हूं ये सब कुछ चीजें आपको क्लियर रूप से समझ में आ रही होंगी। आज मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूं। नेक्स्ट क्लास फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।